आज हम बनाने सीखेंगे कद्दू के बीज का नमकीन। ये बीज बहुत ही गुणकारी होते हैं। तो इसको सबसे पहले हम धो लेंगे, फिर हम एक चम्मच ऑयल लेंगे कढ़ाई में और इन बीजों को जो हमने धो के सुखा लिए हैं, इनको अच्छे से रोस्ट करेंगे जब तक कि ये क्रिस्प हो जाएँ। ये बहुत ही यूज़फुल होते हैं हमारी हेल्थ के लिए। इसमें मैग्नीशियम बड़ा ज़्यादा होता है, इसलिए ये ब्लड प्रेशर कंट्रोल करते हैं। हार्ट डिज़ीज़ का रिस्क कम हो जाता है इसको खाने से। ये हमारी हेल्थी बोन्स के लिए बहुत अच्छे हैं और ब्लड शुगर भी मेंटेन करते हैं हमारा। तो हम इसमें अभी काली मिर्ची डाल देंगे जब अच्छे से क्रिस्प हो गए हमारे ये कद्दू के बीज, और नमक डाल देंगे अकॉर्डिंग टू टेस्ट। और आप अपनी मर्ज़ी से कोई और मसाले इसमें डालना चाहते हैं फ्लेवर तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो ये ऐसे ही बहुत टेस्टी लगते हैं।
अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।